नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के कन्या राशि के दिन के राशिफल की, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 16 मई 2022 सोमवार का दिन है और वैशाख मास शुक्ल पक्ष आज स्नान दान पूर्णिमा तिथि है। नक्षत्र की बात करें तो आज रहेगा विशाखा और अभिजीत मुहूर्त आज दोपहर ग्यारह सैंतीस से लेकर दोपहर बारह बज के तीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह पाँच बजकर बत्तीस मिनट पे और चंद्रमा की स्थिति रहने वाली है आज सुबह आठ बजकर पंद्रह मिनट तक तुला राशि पे, इसके बाद वृश्चिक राशि पे गोचर कर जाएंगे। आज का जो अशुभ समय होगा वह तकरीबन होगा यानी कि दोपहर एक बजकर उनतीस मिनट से लेकर दोपहर दो बजकर बयालीस मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के कन्या राशि के दिन राशिफल की और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। कन्या राशि का आज होगा बड़ा चमत्कार। आज आपको अपने करियर में उच्च पद की प्राप्ति, प्रमोशन के योग बनेंगे। आज आपको नौकरी में बड़ा चमत्कार देखने को मिलेगा। कन्या राशि के आज आपको कई क्षेत्रों से विशेष सफलता और, और कामयाबी प्राप्त होगी। उच्च अधिकारियों का सपोर्ट प्राप्त होगा। आज आपके अनसुलझे मुद्दे सुलझेंगे। आज आपके करियर में बड़े अधिकारियों को सपोर्ट प्राप्त होगा। किसी खास व्यक्ति से मुलाकात हो सकती है जो आपके लिए भविष्य में काफ़ी लाभप्रद रहेगी। आज आपको बड़ी कंपनी से ऑफर आएंगे और सरकारी क्षेत्रों से जुड़े हुए हैं तो यहाँ पर नई जॉब के लिए आज बड़े चमत्कार देखने को मिलेंगे। नई जॉब लगने की संभावना है। जो ज़्यादा कभी तक कन्या राशि के को दर दर की ठोकरें खा रहे थे या फिर परेशान थे, उन्हें नई जॉब लगने की संभावना बनी हुई है। अच्छे अवसर प्राप्त होंगे और अच्छे कारोबार का विस्तार करेंगे। साथ ही साथ आज महत्वपूर्ण डिसीजन और निर्णय ले पाएंगे। आज आपको महत्वपूर्ण कारोबार में आज हिस्सेदारी भी ले सकते हैं, किसी दोस्त का सहयोग ले सकते हैं। करियर से संबंधित कोई यात्राएं हो सकती हैं। आज आपको नौकरी की तलाश जो काफ़ी दिनों से थी वो पूरी होगी और अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। साथ ही बिजनेस व्यापार में बड़े चमत्कार आपको कुछ महत्वपूर्ण डील को लेकर प्राप्त होगी। इस डील के फाइनल होने से कन्या राशि के आपके धन की स्थिति और आपके कारोबार की स्थिति जबरदस्त मजबूत रहेगी। कुछ अच्छे कार्य पूरे होंगे जो काफ़ी दिनों से अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। आज आपको हर क्षेत्रों से विशेष लाभ होगा। कन्या राशि के आज आपको करियर में उच्च पद की प्राप्ति तो होगी, साथ ही साथ रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। धन की स्थिति मजबूत रहेगी। पहले की अपेक्षा आज का दिन काफ़ी विशेष रहेगा। आज कई क्षेत्रों से विशेष लाभ होगा। कई क्षेत्रों से आज आपको धन की स्थिति मजबूत रहेगी। कारोबार में विस्तार करेंगे, कारोबार में आपको बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे। आज आपको समाज में मान सम्मान प्राप्त होगा। साथ ही साथ आज आपका जो कारोबार रुका हुआ था, काफ़ी दिनों से पेंडिंग था या फिर ठप पड़ा था, उसे पुनः एक बार शुरू करने का प्रयास करेंगे और महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त करेंगे। आज अपनी मेहनत के दम पर आज आपको विशेष लाभ होगा। धैर्य से काम लेंगे, परिश्रम करेंगे और आज आपके अंदर ईगो नहीं आएगा, लेकिन ईगो दिखाने की ज़रूरत भी नहीं होगी। आज आप काफ़ी खुश नजर आएंगे। आज आपको क्रोध और आज आपको यानी एग्रेसिव होने से बचना होगा। आज आपको बहुत ही नॉर्मल रहना होगा ताकि आपके सारे काम बने। छोटे भाई बहनों का सहयोग प्राप्त होगा। साथ ही साथ आज आप ऋण कर्जों से मुक्ति मिलेगी और जिनसे ऋण ले रखे उन्हें पूरा करने उतारने का कोशिश करेंगे, यानी कि वापस लौटाने का कोशिश करेंगे। इसलिए आज आपका दिन काफ़ी बेहतर होगा। कई क्षेत्रों में कन्या राशि को बड़े चमत्कार देखने को मिलेंगे।
आज के दिन विशेष रहेगा, आज आपको बहुत ही लाभ देखने को मिलेगा। वैसे भी आज चूँकि सोमवार का दिन है, इसलिए कन्या राशि का तो सोमवार का दिन विशेष रहने वाला है और आज यानी कि चंद्र ग्रहण भी लगेगा। आज सुबह सात बजकर अंठावन मिनट से सुबह चंद्रमा चंद्र ग्रहण शुरू होगा और ये यानी कि दोपहर ग्यारह बजकर यानी पच्चीस मिनट तक रहेगा। और खासकर गर्भवती महिलाएं बिल्कुल बिल्कुल सावधानी बरतें। हालांकि भारत में ये दिखाई नहीं देगा, हालांकि ये पूर्ण एक चंद्र ग्रहण रहेगा लेकिन भारत में दिखाई नहीं देगा। ये बाहर अमेरिका में और उत्तरी पश्चिमी यानी कि पूर्वी एशिया में और अटलांटिक और प्रशांत महासागर और दक्षिणी अफ्रीका, पश्चिमी अफ्रीका में दिखाई देगा। थोड़ा सावधानी जरूर बरतें। कन्या राशि को जो गर्भवती महिलाएं हैं वो इस समय चाकू धारदार वाली वस्तुएं बिल्कुल भी ना छुएं। कन्या राशि को इस समय आपको कई विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी। साझेदारी में कारोबार चलता है तो साझेदारी में विशेष लाभ होगा। साझेदारी में आपको धन की स्थिति मजबूत रहेगी, कारोबार भी आज आपका काफ़ी बेहतर होगा। साथ ही बैंकिंग के क्षेत्र से भी आज लोन के रूप में आज चमत्कार देखने को मिलेंगे। इस लोन के मंजूर होने से आपकी आर्थिक स्थिति और आपके वित्तीय मामलों में काफ़ी सुधार देखने को मिलेगा। धन की स्थिति, पैसे की स्थिति काफ़ी बेहतर होगी। कई क्षेत्रों से विशेष लाभ होगा। जो कार्य अभी तक अधूरे पड़े थे उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। यानी आज के दिन कन्या राशि को आज आपको अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। अच्छे अवसरों की जो तलाश में थे उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। कई क्षेत्रों से विशेष लाभ होगा और अच्छे कारोबार का विस्तार भी कर सकते हैं। कारोबार में आज यानी कि साझेदारी में भी काम कर सकते हैं तो आपको लाभ होगा। साथ ही साथ आज अपने घर परिवार के कुछ लिए कुछ महत्वपूर्ण चीज़ों की खरीदारी कर सकते हैं। कुछ अच्छी चीज़ों की खरीदारी करके के साथ साथ कुछ यानी कि आज जिम्मेदारियाँ बढ़ सकती है, ज़रूरत की चीज़ें पूरी करेंगे घर परिवार में। कन्या राशि को आज आपके घर में जो अविवाहित जातक उनके नए रिश्ते आएंगे, नए रिश्तों की चर्चाएं होंगे, शुभ मंगल कार्य होंगे, शादी विवाह का आयोजन होगा, आपके घर में खुशियां नजर आएंगी, काफ़ी बेहतरीन अवसर प्राप्त होंगे। अच्छे कारोबार का विस्तार करेंगे, अच्छे कारोबार में आपको लाभ होगा। जो कारोबार अभी तक नहीं बन रुके हुए थे यानी कि बंद पड़े थे उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे, अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। तो विशेषतर बहुत ही अच्छे लाभ के योग बनेंगे, अच्छे अवसर प्राप्त होंगे और खुशखबरियाँ भी प्राप्त होंगी। और विशेषकर आज भागदौड़ ज़्यादा बनी रहेगी। कामकाज के मामले में आज आपको यात्राएं करनी पड़ सकती हैं, विदेश की यात्राएं, हालांकि छोटी यात्राओं के योग बन रहे हैं। आज आपको अपने घर परिवार की खुशियों के लिए कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें खरीद सकते हैं। आज इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल से संबंधित कोई चीज़ें खरीद सकते हैं और आज अपने घर के सुख सुविधाओं में वृद्धि भी करेंगे। कन्या राशि के तो जीवन साथी से संतान को लेकर बड़ा चमत्कार होगा। संतान संबंधी समस्याएं दूर होंगी, संतान की चाहत पूरी होगी, संतान के लिए कुछ महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त होंगे। और संतान अगर पहले से हैं तो उनके तरक्की से और कामयाबी से भी आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। आज अपने आप जीवन साथी के लिए भी कुछ खरीदारी करेंगे, शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं, उन्हें कुछ गिफ्ट वगैरह दे सकते हैं, सोने चांदी और साथ ही साथ कुछ ज्वेलरी संबंधित चीज़ें खरीद सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं, कपड़े वगैरह कर सकते हैं। और आज पहले अगर उनसे कुछ प्रोमिस किए थे उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। कन्या राशि को आज आपके घर परिवार में खुशियां नजर आएंगी। साथ ही साथ अगर आप महिला हैं तो किसी पुरुष से लाभ होगा और पुरुष है तो आज किसी खास यानी कि महिला और महिला है तो पुरुष से लाभ होगा। यानी आज आपके जीवन साथी से संबंध काफ़ी मधुर बने रहेंगे, एक दूसरे के साथ जुड़ाव लगाव बना के रखेंगे तो विशेष लाभ होगा। और साथ ही साथ प्रेम जीवन में भी खुशियाँ बरसेंगी। लव लाइफ बहुत अच्छी रहने वाली है। लव पार्टनर कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे, उनके साथ काफ़ी अच्छा वक्त बीतेगा, उनके साथ आपके जुड़ाव लगाव बना के रखेंगे तो लाभ होगा। अच्छे कारोबार का विस्तार करेंगे और आज प्रेम संबंधों पर प्रगाढ़ता आएगी, एक दूसरे के साथ जुड़े रहेंगे, शॉपिंग वगैरह कर सकते हैं, गिफ्ट वगैरह दे सकते हैं, उनके साथ काफ़ी नज़दीकी रिश्ते मजबूत होंगे। और आज आपके प्रेम संबंधों पर प्रगाढ़ता और साथ ही साथ आज अगर दूर हैं तो सोशल मीडिया और फ़ोन के माध्यम से भी जुड़े रहेंगे। आज के दिन कन्या राशि का तो पढ़ाई लिखाई पर फोकस बना रहेगा, स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है, विद्यार्थियों के लिए काफ़ी खूबसूरत समय रहेगा, यानी गोल्डन पीरियड, क्योंकि आज आपका रिजल्ट आ रहा है, रिजल्ट के रूप में बड़े चमत्कार होंगे। जिस रिजल्ट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं वो रिजल्ट आपके फेवर में आएगा, रिजल्ट बहुत ही अच्छा रहने वाला है और अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। कुल मिलाकर कहा जाए तो स्थिति काफ़ी बेहतर होगी, हर कार्य में आज आपको उपलब्धियाँ और लाभ प्राप्त होंगे और खासकर आज आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे, धन की स्थिति मजबूत रहेगी। आज आपको कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से विशेष लाभ होगा, यानी कि दिन और आज लाभ दोनों बने रहेंगे। साथ ही साथ आज आपको यानी कि पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र से भी विशेष लाभ होगा, साथ ही स्वास्थ्य बेहतर होगा, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियां आज दूर होंगी। कन्या राशि के जातकों आज विदेश की यात्राएं होंगी, विदेश जाने के सपने साकार होंगे। विदेश में आज अच्छी संस्था में दाखिला ले पाएंगे और वहां पर अच्छे संस्था यानी शिक्षा के क्षेत्र से भी आज यात्राएं करेंगे। आज आपकी विदेश की यात्राएं होंगी, साथ ही साथ आज अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। नज़दीकी रिश्तेदारों से आज आपके मेल मिलाप बना के रखेंगे। आज आपको करीबी रिश्तेदारों से मदद मिल सकती है, अच्छे कारोबार का लाभ होगा। तो आज कन्या राशि का आज विशेषकर कई क्षेत्रों में लाभ हो रहा है, कई क्षेत्रों में विशेष यानी उपलब्धियां प्राप्त होंगी और आज करीबी मित्रों से और आज आपके जीवन साथी से और रिश्तेदारों से सहयोग प्राप्त होगा। करियर और बिजनेस व्यापार नौकरी में लाभ होगा। आज आपका शुभ रंग रहेगा नीला और भाग्य साथ निभा रहा है आपका 89%। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस जरूर करिएगा। जय शनि।